Hello viewers, welcome to simple and easy classes. आज की वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही खास होगी जो कि बीएड की काउंसलिंग का वेट कर रहे थे। आपको बता दें कि बीएड का रिज़ल्ट काफ़ी लंबे समय पहले आ चुका था और अब स्टूडेंट्स को इंतज़ार था कि उनकी काउंसलिंग कब होगी। तो आपको बता दें कि अब आपका इंतज़ार ख़त्म हो चुका है और बीएड की काउंसलिंग की डेट आ चुकी है। तो इस वीडियो में हम इसमें डिटेल से बात करने वाले हैं, इसलिए वीडियो पर लास्ट तक बने रहिए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे इस तरह की जो भी अपडेट्स हैं वो हम आप तक सबसे पहले पहुंचा सकें। साथ ही साथ वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पे स्क्रीन पर देख सकते हैं कि बीएड की काउंसलिंग 30 सितंबर से लेकर 31 अक्टूबर तक चलने वाली है। अभी हमारा सितंबर का महीना चल रहा है और इसी 30 सितंबर से जो है आपकी काउंसलिंग अगले 30 अक्टूबर या 31 अक्टूबर तक चलने वाली है। बीएड की काउंसलिंग 30 सितंबर से शुरू होकर 31 अक्टूबर तक चलेगी। 10 अक्टूबर से सत्र प्रारंभ हो चुक हो जाएगा। अभी आपकी काउंसलिंग यहाँ पर 30 सितंबर से स्टार्ट होगी, ठीक है। तो जिन स्टूडेंट्स का सिलेक्शन होता जाएगा उनका जो सत्र है वो 10 अक्टूबर से स्टार्ट हो जाएगा। शासन के आदेश के बाद रोहिलखंड विश्वविद्यालय ने काउंसलिंग का कार्यक्रम जारी कर दिया है। काउंसलिंग का प्रस्तावित कार्यक्रम प्रमुख सचिव डॉक्टर सुधीर एम बोबड़े को भेजा गया था। पहले चरण में काउंसलिंग की तिथि 28 सितंबर रखी गई थी, लेकिन बाद में शासन ने इसको संशोधित कर दिया और संशोधित करने के बाद अब शासन ने नए कार्यक्रम की मंजूरी दे दी है। कुल सचिव डॉक्टर राजीव कुमार ने बताया कि पूल काउंसलिंग 7 से शुरू होकर 15 नवंबर तक चलेगी। जब ये काउंसलिंग कंप्लीट हो जाएगी आपकी 30 सितंबर से 31 अक्टूबर तक, उसके बाद जो है आपकी पूल काउंसलिंग स्टार्ट होगी, जो कि आपकी 7 नवंबर से लेकर 15 नवंबर तक चलेगी और डायरेक्ट काउंसलिंग की तिथि जो है वो इक्कीस से 25 नवंबर तक चलेगी। उन्होंने बताया कि विश्वविद्यालय ने काउंसलिंग की तैयारी शुरू कर दी है। प्रदेश के अधिकांश विश्वविद्यालयों विश्वविद्यालयों ने स्नातक अंतिम वर्ष का परिणाम भी जारी कर दिया है। और ये भी बताया गया है कि मंगलवार यानी कि ट्यूसडे वाले दिन एक जो है वो वायरल, एक जो आप कह सकते हैं कि एक नोटिस वायरल हुआ था जो कि फेक था, तो उसको बिल्कुल भी उस पर ध्यान ना दिया जाए और अब जो तिथियां जारी की गई हैं वो बिल्कुल रियल हैं। तो आपको बता दें यहाँ पर आपकी जो तिथि जारी की गई है वो इकतीस सेम से और आपकी इकतीस अक्टूबर तक रखी गई है। अगर आपको फिर भी किसी भी तरीके का कोई भी डाउट है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो आई होप कि आपको ये कंप्लीट इन्फॉर्मेशन समझ में आ गई हो। तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही साथ उसको शेयर भी करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे इस तरह की जो भी अपडेट्स हैं वो हम आप तक सबसे पहले पहुंचा सकें। Thanks for watching this video.
Audio Jungle.